कोराड़ी स्थित 210 मेगावाट बिजली घर के यूनिट की एक सौ बावन मीटर ऊंची चिमनी गिराने का कार्य चल रहा था। चिमनी गिराए जाने के बाद उसके परखच्चे उड़ गए। सीमेंट कंक्रीट के टुकड़े उड़कर 50 वर्षीय पोटा निवासी दीनू और गुरजी काकड़े और वहां काम कर रहे दो लोगों के सिर पर लगे। तीनों जख्मी हो गए, लेकिन दीनू के सिर पर गंभीर चोट लगी। दीनू को nagpur के एलेक्सिस हॉस्पिटल में भर्ती किया गया। दीनू खापरखेड़ा बिजली घर में काम करता है तथा वह कोराडी बिजली घर के मेजर स्टोर में बेरिंग लाने के लिए आया था। उन्नीस सौ चौहत्तर में कोराडी में सात यूनिट कार्यान्वित किए गए। एक सौ बीस मेगावाट के चार यूनिट, 200 मेगावाट का एक और 210 मेगावाट के दो यूनिट शुरू किए गए थे, जिसकी 1080 मेगावाट बिजली निर्माण क्षमता थी। इस बिजली घर की हालत जर्जर और बिजली निर्माण क्षमता कम होने से घाटे में जा रहा था, इसलिए बिजली घर को बंद कर दिया गया है। इसी बिजली घर को जमींदोस्त करने का कार्य अंतिम टप्पे पर जारी है। इसी जगह पर 660 मेगावाट का एक यूनिट बनाया जाएगा। INBCN NEWS के लिए कोराडी से अरुण महाजन की रिपोर्ट।